फ्रेंट्स आज के इस विडियो में हम जानते हैं कटहल के बीज के स्वास्थिलाब कटहल एक अनोखा फल है जिसका सेवन कई तरीकों से किया जा सकता है ये फाइबर, प्रोटीन, विटामिन A, मेगनीशियम, पोटेशियम और विटामिन C सहित कई जरूरी पोशक तत्वों से भरपूर है कटहल डाइबिटीज वाले लोगों के लिए भी अच्छा है इसमें लोग लाइसेमिक इंडेक्स होता है जो हेल्दी बलड शुगर लेवल को बनाये रखने में मदद कर सकता है बहुत से लोग नहीं जानते कि कटहल के बीज भी बेहत पॉश्टिक होते हैं कटहल के बीज आपके स्वास्थे को कई तरीकों से बढ़ावा दे सकते हैं तो इससे पहले कि आप अगली बार कटहल के बीजों को फेक दे आये कुछ हैरान करने वाले स्वास्थे लाभू पर एक नजर डालें नमबर वन हॉट हेल्थ को बढ़ावा देते हैं कटहल के बीज पोटेशियम से भरपूर होते हैं पोटेशियम ब्लड वैसल्स को आराम देकर और हॉट सिस्टम बहतर बनाये रखता है और हॉट डिजीज के जोखिम को कम करके ब्लड प्रेशन नंबर को कम करने में मदद करता है 3. हड़ियों को हेल्दी रखता है हेल्दी हड़ियों के लिए आपको कैलशियम के अलावा कई अन्य पोशक तत्वों की भी जरूरत होती है मैगनीशियम उनमें से एक है कटहल के बीज मेगनीशियम से भरपूर होते हैं जो केलशियम के अफ्शोशन में मदद कर सकते हैं और हटेयों को मजबूत बनाते हैं कटहल के बीज अपने काबोहाइडरेक कंटेंट के कारण एनजी का एक अच्छा स्रोत प्रदान करते हैं इसके अलावा उनमें भी कॉंपलेक्स विटामिन होते हैं जो भूजन को एनजी में बदलाव करने और हेल्दी मेटाबॉलिजम को सपोर्ट करने में बड़ी भूमिका निभाते हैं नमब फाइव अनीमिया को रोपने में आपकी मदद कर सकते हैं अनीमिया एक आम स्वास्ति समस्या है जिसका सामना कई लोग खासकर महिलाएं करती हैं कटहल के बीज आयरन का अच्छा स्रोत हैं जो हेल्दी रेड बलड सल्स को बनाने में मदद कर सकते हैं परियाप्त आयरन का सेवन आयरन की कमी से होने वाले अनीमिया को रोपने में मददगार है। विडियो में दिये गए टिप्स और सलाह केवल आम जानकारी के लिए दिये गए हैं और इसे आज माने से पहले किसी पेशेवर चिकित सक सलाह जरूर लें। तंक्स फो वाचिए